जारखंड में मुख्यमंत्री हेमन सोरेन के दौर में सडकों का बेहतर रखरखाव किया जा रहा है पिछले चार साल में पथ निर्माड विभाग और भवन निर्माड विभाग ने सडक को बेहतर बनाने के लिए पूरी ताकत जोंग दी है वहीं सडक निर्माड विभा के प्रधान सचिफ सुनील कुमार ने बताया कि चार साल में जारखंड में बावन सो किलोमीटर की सडक बनाई गई वहीं चारखंड में कुल सत्रे हजार किलोमीटर सडक का निर्माड किया जाना है जिसमें से 14,000 किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जा रहा है 2000 किलोमीटर सड़क नेशनल हाइवे के दारे में आती है वहीं राज्य सरकार की ओर से कुल 500 किलोमीटर सड़क निर्माण का कार किया जा चुका है जबकि 4600 किलोमीटर सड़क का निर्माण जारी है सुनिल कुमार ने बताये कि 283 योजनाय वर्तमान में विभाग की ओर से चलाई जा रही है अब तक विभाग की ओर से 398 बड़े पुल पुलिया का निर्मान पूरा किया जा चुका है उसको हम लोग अच्छी पर लें वो एनेचे आई और एनेच के बाद दर्म से हम लोग उसको एजी कुट कराते हैं तो इसमें 14,000 किलो में लगबग मैं कह सकता हूं कि दो हजार किलो में पर जो रोड है उसकी लेंथ बढ़ी है मतला last four years में और इसका जो जो इसका जो मैं कह सकता हूँ कि एक road density होती है उसमें भी काफी इजाफा हुआ है जो road density है road density means होगी जो आपकी 1000 square kilometer पे आपकी कितने kilometer की लेंद है तो इसमें भी काफी इजाफा हम लोग ने last four years में किया है तो इस पे अभी हमारे पास जो पुल जो मैं कह सकता हूँ की चार सालों में तो आप समझ सकते हैं कि 12,000 km की हमारी total जो road है 14,000 km की उसमें लगबक 5,200 km का हम लोग आइदर रिपेरी उसका जो IRQP कर चुके हैं या फिर हम लोग उस पे मैं कह सकता हूँ वाइदनिंग कर चुके हैं तो वो हम लोग ने लिया है और इसी प्रकार हम लोगों ने लगबक 39 जो मेजर पुल पुली है पुल पुली हमनों बहुत सारे बनाते हैं लेकिन जो बहुत बड़े पुल पुली है उसका मैंने फिगर दिया है हम लोगों ने कंप्रीट किया है लगबक साड़े पास जार के आसपास किलो मेटर के लगबक 50% कह सकते हैं कि जो हम लोगों ने उसको टेक अप कर लिया है इसके अलावा हमारी लगबक कितनी जा इसकी चल लिए दो सो टेरा सी किलो मेटर का लैंठ इंवालव है तो अगर आप देखेंगे तो वारा चाओदा हजार किलो मेटर हम लोग कंप्रीट कर चुके हैं और जो चार जार शेसो किलो मेटर के आप अपास हो जाता है तो यह इसमें मोशली वाइडिनिंग है या फिर स्ट्रेंट नि अच्छी और चोड़ी सड़कें विकास की निशानी होती हैं जारखंड में बेहतर सड़क के जरिये ही विकास की गती को तेज किया जा सकता है उमीद है कि सरकार समय से अपने लक्ष को हासिल कर लेगी पंजाब केसरी टीवी के लिराची से आशुतोष सिनहा की रिपोर्ट